मेरी फर्स्ट पेमेंट आ चुकी है। एक, दो, तीन, चार।
अब देते हैं पैसा मम्मी को।
तो गाइज फाइनली आज मेरी फर्स्ट पेमेंट आ चुकी है और भाई आज मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ, इतना ज़्यादा खुश हूँ कि भाई मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि मेरा सपना था कि भाई कभी मेरी यूट्यूब से फर्स्ट पेमेंट आएगी, तो भाई आज वो सपना पूरा हो चुका है, मेरी फर्स्ट पेमेंट आ चुकी है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट से। तो आज मैं आपके सामने इसको काउंट करूंगा कि आखिरकार जो मेरी पेमेंट है वो कितनी आई है, सारा कुछ आपको बताऊंगा। और भाई इसको आने में इतना ज़्यादा लेट क्यों हो गया, सारा कुछ आज मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि भाई आपको बताना मेरा फ़र्ज़ है, क्योंकि भाई ये सिर्फ आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट से है। तो आज मैं आपको सारा कुछ बताने वाला हूं। और भाई इस वीडियो को देखने के बाद में आप बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हो जाओगे, क्योंकि भाई मैं कभी सपने में सोचता था कि भाई हमारी फर्स्ट पेमेंट आएगी, कभी किसी को देखता था कि भाई उसकी फर्स्ट पेमेंट आ गई, उसकी फर्स्ट पेमेंट आ गई, तो भाई मैं देख के इतना खुश होता था कि भाई मेरे को भी ये करना है, मेरे को भी यूट्यूब पर काम करना है और मेरी भी फर्स्ट पेमेंट आएगी। तो भाई वो जो फील मैंने किया है वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और भाई मैं आपको बता दूँ, जब मैं आठ या नौ साल से, आठ या नौ साल नहीं, अप्रोक्स नौ या दस साल का था, तब मैंने अपने खुद के पैसों से जो वो पिगी बैंक होता है उसको हमारे यहाँ बोलते हैं गुल्लक, तो उसको मैंने फोड़ के उसमें निकले थे भाई कितने रुपए, एक सौ इक्यावन रुपये। तो भाई उन पैसों का मैंने क्या किया, भाई उन पैसों से मैंने एक किराने की दुकान खोली थी। तो भाई उस पर जब मैंने दुकान खोली तो भाई उस पर काम करते करते तो भाई हमारे घर वाले बिल्कुल चौंक गए, क्योंकि भाई घर वाले थोड़ा हमारे खेत में काम करने गए थे और मैं उन पैसों से सारा का जो सामान होता है, किराने का सामान होता है, उसको ला करके मैंने अपने घर में रख लिया, मतलब कि दुकान एक टाइप से खोल लिया। और भाई जब मेरे घर वाले खेत से घर आते हैं तो भाई वो लोग देखकर चौंक जाते हैं। तो भाई आप लोग खुद ही सोचो कि भाई एक सौ इक्यावन रुपये से कितना कम सामान मिलेगा, लेकिन भाई वहाँ पर मैंने हार नहीं मानी, भाई उन्हीं इक्यावन रुपये, भाई उन्हीं एक सौ इक्यावन रुपये से मैंने दुकान खोला और भाई उस पर मैं काम करता गया, काम करता गया। और भाई आज के टाइम पर मैंने उस दुकान को सिर्फ एक सौ इक्यावन रुपये से मैंने दुकान खोली थी और भाई आज के टाइम पर मैंने उस दुकान को लाखों में चेंज कर दिया है। और मैं दुकान पर काम करने के साथ साथ मैं पढ़ाई भी करता था। और फिर बात आती है 2018 की, तो भाई 2018 में मेरे घर पर एक स्मार्टफोन आता है, क्योंकि भाई जो मेरे भैया थे वो बाहर रहते थे, तो उनका जो वो फ़ोन था वो थोड़ा सा बेकार हो गया था, तो मेरे पास वो फ़ोन आता है। लेकिन भाई उसी फ़ोन से मैंने अपनी यूट्यूब जर्नी को स्टार्ट किया था। तो वो जो मेरा फ़ोन था, मतलब कि भाई ये फ़ोन नहीं था, वो भाई आज के टाइम पर टूट के बहुत ज़्यादा बेकार हो गया था। तो वो जो मेरा फ़ोन था, जैसे कि ये हमारा ये इस टाइप, इस टाइप का फ़ोन है, तो स्मार्टफोन जो होता है उसमें बटन यहाँ पर नीचे के साइड में होते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये आपको जो बटन्स दिख रही हैं, जैसे कि भाई ये बटन्स हैं, तो भाई उसमें क्या था, उस फ़ोन में भाई ये इतना नीचे का जो स्क्रीन टच था वो भाई उस मोबाइल में बेकार था। और भाई इसी के वजह से भैया ने उस फ़ोन को घर पर रख दिया। तो भाई उस फ़ोन में मैंने क्या किया, भाई प्ले स्टोर पर एक एप्लीकेशन आती है बटन वाली, तो भाई उसमें मतलब कि ये जो बटन्स होते हैं वो आप इस साइड में चला सकते हो, इस साइड में चला सकते हो, इस साइड में चला सकते हो। तो मैंने उस एप्लीकेशन को यूज करके मैंने मैं इस टाइप से अपने फ़ोन को चलाता था। मैंने मतलब कि रोटेट करके इस टाइप से मैं अपने फ़ोन को चलाता था। तो भाई उस मोबाइल से मैंने अप्रोक्स दो चैनल पर काम किया था। भाई दो चैनल पर काम किया। भाई एक मेरा पहला चैनल था जो कि भाई बहुत उस पर मैंने कुछ भी डाल देता था, मतलब कि उस टाइम पर मेरे को यूट्यूब के बारे में इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। तो भाई उसके बाद मैंने एक एडिटिंग चैनल ओपन किया जो कि भाई आप लोगों को मैंने पहले बताया है। मेरा जो एडिटिंग चैनल था वो भाई मैंने उसी चैनल से स्टार्ट किया था। यहाँ पर आप लोग भाई देख सकते हो, भाई उस नाम का मेरे पास Instagram आईडी भी है, यहाँ पर मैं आपको लगा दूंगा। एंड भाई उस नाम का मेरे पास Instagram आईडी भी है। यहाँ पर मैंने इस कुछ स्टोरी भी हाईलाइट करके रखी है जो कि भाई मेरी यादें हैं कि मैंने कभी इस चैनल को ओपन किया था। तो मेरे को उस चैनल पे भी सक्सेस नहीं मिली। और जब मैं उस चैनल पर काम करता था तो भाई उस टाइम पर मेरे को पता चलता है गूगल एड्स के बारे में कि भाई हम उसके ज़रिए अपनी वीडियो को प्रमोट कर सकते हैं, अपनी वीडियो पर व्यूज ला सकते हैं, चैनल पर सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हैं। तो भाई जब मेरे को उसके बारे में पता चला तो भाई मैंने सोचा कि भाई मैं भी कुछ पैसे लगा देता हूँ तो भाई हमारा चैनल ग्रो हो जाएगा। लेकिन भाई वहाँ पर मेन पॉइंट जो आता है, मेन प्रॉब्लम जो आती है पैसों की, कि भाई हमारे पास पैसा ही नहीं था। तो भाई मैंने क्या किया, मैंने अपनी मम्मी से पैसे मांगे कि भाई मम्मी मेरे को इतने पैसे दे दो, मेरे को ज़रूरत है, मैं जो काम करता हूँ उसी में मेरे को यूज है। तो भाई मेरी मम्मी इतना ज़्यादा सपोर्ट करती थी, मेरे को माइक लेना होता था, मेरे को कुछ भी लेना होता था, ट्राइपॉड लेने को होता था, मेरी मम्मी पैसा देती थी। तो मैंने भाई मेरा जो सपोर्ट है, मेरा जो ग्रो होने का मेन रीज़न है वो भाई मम्मी है। तो भाई मम्मी ने क्या किया, वो जो पिगी बैंक होता है उसको हमारे यहाँ बोलते हैं गुल्लक, तो उनकी जो गुल्लक थी उसको फोड़ करके उसमें भाई अप्रोक्स छः या सात सौ रुपये निकले थे। तो उसमें के पाँच सौ रुपये मम्मी ने मेरे को दे दिया। तो वो पाँच सौ रुपये मैंने अपने गूगल एड्स में लगा दिया। लेकिन भाई वहाँ पर भी मेरे को कोई भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं मिला। और फिर जाके मैंने फिर भी उस चैनल पर कुछ दिनों तक काम किया और उस चैनल पर अप्रोक्स मैंने सौ प्लस वीडियो अपलोड कर दिया था, लेकिन मेरे को उस पर ग्रोथ नहीं मिली। तो भाई मैंने क्या किया, और भाई उस टाइम पर मेरा वो जो मोबाइल था वो भाई लैग करने लगा था, भाई मतलब कि Video Editing करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। तो मैंने उस चैनल को छोड़ दिया। तो उस टाइम पर मैं सोच ही रहा था कि भाई मैं नया चैनल ओपन करूँ तो किस कैटेगरी का ओपन करूँ।
तब भाई जो मेरा फ़ोन था वो उसी टाइम पर भाई बेकार हो गया, भाई चलना बंद हो गया। तो भाई मैंने क्या किया, मैंने उस टाइम पर यूट्यूब को बिल्कुल छोड़ ही दिया, क्योंकि मेरे पास फ़ोन ही नहीं था तो मैं वीडियो कैसे बनाऊं। तो भाई मैंने कुछ दिनों तक यूट्यूब पर काम किया ही नहीं भाई, अप्रोक्स साल से डेढ़ साल मैंने यूट्यूब पर काम ही नहीं किया। और फिर जाके मैंने जो आपको बताया, मैंने दुकान खोली थी, उसी से पैसा बचाकर मैंने इस फ़ोन को लिया था। और भाई इसका नाम है रियलमी नार्जो फिफ्टी ए। भाई ये मेरे को पड़ा था अप्रोक्स ग्यारह हज़ार रुपये का। तो जब मैंने इस फ़ोन को लिया था तो भाई उस टाइम पर गेमिंग का बहुत ज़्यादा क्रेज था, तो मैंने एक गेमिंग चैनल ओपन किया और भाई उस चैनल पर मैंने एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम भी कंप्लीट कर लिया था। लेकिन जब मैंने मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई किया तो भाई उस चैनल पर रीयूज कंटेंट आ गया, तो भाई वो भी हमारा चैनल बर्बाद हो गया। फिर मैंने जो वीडियो डाली भाई उस पर व्यूज ही नहीं आ रहा था, तो मैंने फिर उसके बाद में कुछ दिनों के बाद भाई एक या डेढ़ महीने के बाद में मैंने इस चैनल को ओपन किया था, जिस चैनल पर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो। भाई मैंने इस चैनल पर सिर्फ चार महीनों के अंदर अंदर एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर लिया, सिर्फ आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट से। और भाई यहाँ पर मैं आपको बता दूं, मैंने इस चैनल पर इतनी ज़्यादा मुसीबतों को झेला है कि भाई उसकी हद ख़त्म। क्योंकि भाई जब मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ और भाई मोनेटाइज होने के तुरंत भाई हमारे चैनल पर एक ऐसी प्रॉब्लम आ गई कि भाई हमारा चैनल जो है था भाई यही चैनल ये मेरा हैक हो चुका था। लेकिन भाई वहाँ पर मैंने भगवान की कृपा से आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट से हमारा चैनल वापस आ चुका। देन उसके बाद में जब मैंने गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई किया, गूगल जो गूगल का जो पिन होता है उसके लिए मैंने अप्लाई किया, तो भाई वो उसको आने में प्रॉब्लम हो गई। और फिर मैंने गूगल एडसेंस पिन को मैंने फिर से अप्लाई किया और फिर वो हमारे घर पर इजीली आ गया। लेकिन भाई इसके बाद बात आती है पेमेंट आने की। भाई इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई थी जिसकी वजह से हमारा पेमेंट इतना ज़्यादा लेट आया। तो भाई यहाँ पर हुआ क्या था, जो हमारी बैंक ऐड थी तो वहाँ पर जब हम लोग अपने एडसेंस अकाउंट में अपना बैंक ऐड करते हैं तो वहाँ पर हमें अपने बैंक का स्विफ्ट कोड ऐड करने को होता है। तो भाई जब हम लोग वहाँ पर पूछने गए, अपने बैंक में पूछने गए, तो भाई उन्होंने बताया ही नहीं, भाई वो यहाँ से भगा दिया। तो भाई वहाँ पर मैंने क्या किया, भाई अपने मोबाइल से खुद पता किया। तो भाई वहाँ पर जो मैंने पता किया वहाँ पर वही यू स्विफ्ट कोड को वहाँ पर डाल दिया, लेकिन वहाँ पर जो स्विफ्ट कोड था वो मैंने वहाँ पर गलत डाल दिया था और इसी की वजह से मेरी पेमेंट लेट हो गई थी। और फिर उसके बाद मैं अपने पापा को लेकर बैंक गया और फिर जाके पूछा, तब उन्होंने बताया कि भाई स्विफ्ट कोड ये है, और फिर मैंने उसको डाला और दो दिन के बाद मेरी पेमेंट इजीली आ गई। तो भाई इसको पाने के लिए मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया है, क्योंकि भाई मैं डेली एक वीडियो अपलोड करता था, जो कि भाई आप लोगों को पता होगा कि भाई एक वीडियो बनाने में कितनी ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन मैंने डेली वीडियो अपलोड किया। तो भाई आज मेरी फर्स्ट पेमेंट आ चुकी है। तो भाई यहाँ पर सबसे पहले मम्मी से मिलते हैं कि भाई उनको कैसा लग रहा है। तो फाइनली हमारी मम्मी जी आ चुके हैं एंड अब देते हैं पैसा मम्मी को और फिर पूछते हैं कि भाई कैसा लग रहा है। एंड ये लीजिए पैसा।
आपको कैसा लग रहा मम्मी जी?
बहुत अच्छा लग रहा है बेटा।
एंड भाई बहुत अच्छा लग रहा है, ये लीजिए पैसा। और मतलब कि मैं इतनी कम उम्र में उम्र में इतना ज़्यादा मतलब कि पैसा अर्न करना तो आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग ऐसे ही मेरे बच्चे को सपोर्ट करते रहना।
तो एंड भाई बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारी फर्स्ट पेमेंट आ चुकी है। और अब लास्ट सवाल पूछते हैं कि भाई जो देहात के लोग होते हैं, जो गांव में काम करते हैं, जो बच्चे गांव में काम करते हैं, उनकी मम्मी जी पापा घर वाले डांटते हैं, तो उन उनके बारे में हमारी मम्मी जी क्या कहना चाहेंगी?
अगर आपके बच्चे वीडियो बनाते हैं तो बच्चे को डांटो मत, बच्चों को बनाने दो।
तो हाँ मतलब कि जिनके भी बच्चे काम करते हैं भाई, अगर किसी के मम्मी पापा इस वीडियो को देख रहे हैं तो भाई बच्चों को डांटो मत। अगर वो काम करते हैं या फिर कर रहे हैं या फिर करना स्टार्ट करते हैं तो भाई उनकी उसमें हेल्प करो, उनको मतलब कि मोटिवेट करो काम करने के लिए, ना कि उनको डांटो। भाई जिस दिन पैसा कमा के आपको देंगे तो भाई उस दिन आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो भाई यहाँ पर आप लोगों ने मेरी मम्मी से मिल लिया, जो कि भाई मेरी मम्मी ही सिर्फ थी और जो मेरे पापा हैं वो घर पे इस टाइम पर नहीं हैं, वो थोड़ा काम से बाहर गए हैं। तो भाई मेरे जो घर वाले हैं वो भाई बहुत ही ज़्यादा खुश हैं, उनके बच्चे इतनी कम उम्र में इतना पैसा कमाएं तो भाई उनको बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। तो यहाँ पर फर्स्ट पेमेंट तो आ चुकी है, तो अब बात आती है इनको काउंट करने की। तो यहाँ पर मैं आपके सामने काउंट करता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, मतलब कि भाई ये रुपए हैं नौ हज़ार रुपये। तो भाई यहाँ पर हमारी जो फर्स्ट पेमेंट है वो भाई आई है नौ हज़ार। भाई यहाँ पर मैंने आपको खुला खुला बता दिया, भाई हर एक यूट्यूबर नहीं बताता, लेकिन मैं बताता हूँ क्योंकि भाई आप मेरी फैमिली हो तो भाई आपको बताना तो बनता है। तो भाई आपको भी अपने चैनल पर अच्छी तरीके से काम करना है, भाई आपको ट्रिक के चक्कर में नहीं पड़ना, भाई आपको फोकस करना है सिर्फ अपने कंटेंट के ऊपर। आपको कंटेंट में रिसर्च करना है, अच्छा सा अच्छा कंटेंट डालना है और वीडियो का एसईओ अच्छी तरीके से करना है, thumbnail अच्छी से तरीके से बनाना है और भाई आपको कोई भी ट्रिक के चक्कर में नहीं पड़ना। और भाई मैं भी खुद बता दूं, मैंने कोई भी ट्रिक नहीं ढूंढने के चक्कर में पड़ा कि भाई चैनल ग्रो करने की कोई ट्रिक होती है। आपको अच्छी तरीके से काम करना है, सिर्फ आपको अपनी वीडियो के ऊपर फोकस करना है, ना कि कोई ट्रिक के चक्कर में। तो आप लोग भी ऐसे ही मेहनत करते रहो, मेरा वादा है कि भाई आपकी जल्द ही फर्स्ट पेमेंट आएगी। तो I hope ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर देना। तो हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।